और अब बात करेंगे झारखंड में सियासी फाइट की। झारखंड की सियासत में अंकिता हत्याकांड को लेकर बीजेपी और सोरेन सरकार के बीच जंग और तेज हो गई है। इस बीच BJP सांसद nishikant dubey समेत नौ बीजेपी नेताओं के खिलाफ देवघर हवाई अड्डे की सुरक्षा में सेंध के आरोप में FIR दर्ज की गई है। इकतीस अगस्त को अंकिता के परिजनों से मिलने nishikant dubey पहुंचे थे। मनोज तिवारी और कपिल मिश्रा दुमका गए थे। निशिकांत के साथ उनके दोनों बेटे भी मौजूद थे। आरोप है कि शाम को करीब साढ़े पांच बजे जब BJP सांसद nishikant dubey लौट रहे थे तब एटीसी ने उन्हें उड़ान भरने की इजाजत नहीं दी। nishikant dubey और उनके साथ मौजूद लोग एटीसी की बिल्डिंग में घुसे और जबरन क्लियरेंस लिया और Chartered Plane से दिल्ली के लिए रवाना हो गए। एयरपोर्ट की सुरक्षा में तैनात डीसीपी रैंक के अधिकारी ने निशिकांत समेत नौ लोगों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। तो nishikant dubey जब पहुंचे थे, आपको बता दें कि जिस तरह से दुमका वाली घटना हुई थी, उनका पूरा परिवार से मुलाकात करने के लिए पहुंची थी। बीजेपी के तमाम इसमें बड़े नेता शामिल थे, जिसमें आप देख सकते हैं मनोज तिवारी यहां पर मौजूद थे, nishikant dubey के साथ कपिल मिश्रा भी मौजूद थे। और इस बताया जा रहा है कि सभी के खिलाफ, नौ लोगों के खिलाफ यहां पर FIR दर्ज कराई गई है। FIR दर्ज होने के बाद BJP सांसद nishikant dubey का पहला रिएक्शन भी सामने आ गया। nishikant dubey ने कहा है कि एयरपोर्ट में कोई भी नियम का उल्लंघन नहीं किया गया है। हमारी फ्लाइट की पूरी डिटेल एयरपोर्ट के पास है, सारी डिटेल लॉगिंग में मौजूद रहती है। हम दुमका अंकिता के परिजनों से मुलाकात करने गए थे। अंकिता के इंसाफ की लड़ाई लड़ जारी रहेगी। झारखंड इस्लामीकरण की ओर बढ़ रहा है और इसके खिलाफ ही हमारी मुहिम भी जारी रहेगी।
एयरपोर्ट पे यदि कोई गलती हुई है या किसी ने रूल का वायलेशन किया है, कोई सिक्योरिटी धमकाया है किसी को, तो उसका इंचार्ज एयरपोर्ट अथॉरिटी का डायरेक्टर है। वो कह रहा है कि कोई रूल हमने वायलेट नहीं किया है, सब कुछ सही समय पर सही स्थान पर हुआ है, रूल के हिसाब से हुआ है, वो सब लिखत पढ़त है। क्योंकि जैसे ही प्लेन टेक ऑफ होता है वैसे ही लॉगिन भर दिया जाता है। हम वहां एयरपोर्ट पर पांच बजकर पंद्रह मिनट पर पहुंचते हैं। FIR खुद कहता है कि पांच बजकर पच्चीस मिनट पर हम एयरक्राफ्ट के अंदर थे। छह बजकर चार मिनट पर सनसेट था, उसके आधे घंटे बाद तक, बीस मिनट बाद तक जो है कोई प्लेन टेक ऑफ टेक और टेक इन कर सकता है। हम अंकिता को न्याय दिलाने गए थे। पूरा झारखंड इस्लामीकरण की तरफ बढ़ रहा है। मेरे वाइफ के ऊपर पंद्रह केस कर दिए, मेरे अठारह उन्नीस साल के बच्चे के ऊपर केस कर दिए, जितना केस करना है करो। सैंतीस केस मेरे और मेरे परिवार के ऊपर हो गए हैं। केस लड़ने के लिए मैं तैयार हूँ, दो दो हाथ करने को तैयार हूँ, ये लड़ाई जारी रहे।
अब आपको बताते हैं कि निशिकांत समेत किन किन लोगों पर FIR दर्ज की गई है। FIR में झारखंड के गोड्डा के BJP सांसद nishikant dubey का तो नाम है ही, उनके दोनों बेटे कनिष्क कांत दुबे और माहिकांत दुबे का भी नाम शामिल है। FIR में दिल्ली से BJP सांसद मनोज तिवारी का नाम है, कपिल मिश्रा जो कि बीजेपी के नेता है उनका भी नाम है और समेत चार और लोगों के नाम भी इसमें शामिल किए गए हैं। अब झारखंड में अंकिता हत्याकांड के बाद उड़ान की जंग तो तेज हो गई है। BJP सांसद nishikant dubey लगातार ट्वीट करके हेमंत सोरेन सरकार पर निशाना साध रहे हैं। निशिकांत ने ट्वीट करके लिखा, मुद्दा अंकिता की निर्मम हत्या और उसके परिवार से मिलने क्या गए हेमंत सोरेन, अब इतना बौखला गए, पूरा पेट सिस्टम और अधिकारी गाली देने लगे। इंसाफ की लड़ाई केस मुकदमे से बंद नहीं होगी।
तो nishikant dubey का कहना है कि क्योंकि वो अंकिता के परिवार से मुलाकात करने गए थे, इसी वजह से हेमंत सोरेन की सरकार उनके खिलाफ इस तरह की कार्रवाई कर रही है। दुमका में अंकिता के परिजनों से मिलने दिल्ली बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा भी गए थे। FIR में उनका भी नाम लिखा गया है। उन्होंने भी हेमंत सोरेन पर डायरेक्ट अटैक किया। कपिल मिश्रा ने ट्वीट करके लिखा, हमारे अंकिता के यहां जाने से झारखंड के सीएम बौखला गए हैं। निशिकांत जी के बेटों तक पर झूठे केस, हम झारखंड के पीड़ितों की आवाज उठाते रहेंगे। इस्लामिक तुष्टिकरण में डूबी सरकार का पर्दाफाश करते रहेंगे। तुम्हारी पुलिस मुकदमे हमें डरा नहीं सकते, ना रोक सकते हैं। तो आपको बता दें कि nishikant dubey, कपिल मिश्रा, मनोज तिवारी जब अंकिता के परिवार से मिलने दुमका गए थे, जिसकी तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं, अंकिता जिसे कि शाहरुख ने तेल डालकर जला दिया था, जिसकी मौत हो जाती है। इसके बाद इस पूरे मामले में सियासत शुरू होती है। बीजेपी के जब नेता अंकिता के घर पहुंचे और जब वो वापस लौट रहे थे दिल्ली, तो उनको बताया गया कि उन्होंने एयरपोर्ट पर नियमों का उल्लंघन किया, इसी वजह से उनके ऊपर FIR दर्ज की गई है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।